आज का वीडियो है eight is to one multiplexer के ऊपर। तो इससे पहले अगर आपने मेरी four is to one multiplexer वाली वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो ज़रूर देख लें, क्योंकि वो एकदम बेस है। बट अगर आप स्पेशली इस वीडियो के लिए आए हैं तो बिना देर किए मैं स्टार्ट करती हूँ। तो क्योंकि किसी भी Multiplexer को ड्रॉ करने के लिए उसमें क्या क्या होता है, उसमें हमारी N number of input lines होती हैं, M number of selected lines होती हैं। वैसे मैंने यहाँ पे ब्लॉक डायग्राम पहले से ही ड्रॉ किया हुआ है, बट मैं बता देती हूँ कि मैंने यहाँ पे सेलेक्टेड लाइंस कैसे सेलेक्ट की हैं, किस फॉर्मूले से सेलेक्ट की हैं। तो क्योंकि हमारी eight is to one multiplexer है तो इस नेम से ही क्लियर हो रहा है कि इनपुट एट होंगे और आउटपुट हमारी वन होगी। बट सेलेक्टेड लाइंस कैसे आई, तो वो उसका फॉर्मूला होता है two raise to the power m which is equals to n. यहाँ पे हमारा एम हमारी सेलेक्टेड लाइंस है और एन हमारा इनपुट है। तो इनपुट लाइंस तो हमारी हमें पता है, तो हम लिख देंगे यहाँ पे एन यानी कि input lines which is eight. तो यहाँ पर अगर मैं टू की पावर थ्री लिख दूँ इसे, जो कि एट होता है, तो मैं अपनी एम की वैल्यू निकाल सकती हूँ, m is equals to three. तो यहाँ पर मेरी सेलेक्टेड लाइंस जो कि थ्री हैं, जिसको मैंने नेमिंग दी हुई है S naught, S one, S two, और we can say S zero, S one, S two. तो ये तीन मेरी सेलेक्टेड लाइंस ड्रॉ हो गई हैं। इसी तरह आप sixteen is to one multiplexer में भी निकाल सकते हैं या किसी भी Multiplexer में सेलेक्टेड लाइन निकाल सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है Truth Table ड्रॉ करना। तो Truth Table के लिए मैंने यहाँ पर तीन, जो सबसे पहली जो कॉन्सेप्ट है कि जो Truth Table है वो कभी भी इनपुट लाइंस के बेसिस पे नहीं ड्रॉ होती, वो हमारी इसके ऊपर ड्रॉ होती है, सेलेक्टेड लाइंस के ऊपर। तो यहाँ पर मैंने तीन सेलेक्टेड लाइंस ली हुई हैं, जो कि हमारी यहाँ पर तीन हैं, S zero, S one, S two. Selected lines हमने यहाँ पर ले ली, और क्योंकि तीन सेलेक्टेड लाइन है तो पॉसिबल कॉम्बिनेशन जितने भी बनेंगे हमने यहाँ पर रख लिए हैं। तो ये मैंने यहाँ पर पॉसिबल कॉम्बिनेशन आठ बन रहे हैं, तो आठ पॉसिबल कॉम्बिनेशन रख लिए हैं। अभी हमें इनपुट चाहिए, आउटपुट चाहिए वाई, जो कि हमारा ये है। तो हमारा आउटपुट जो आता है Demultiplexer का, वो कैसे आता है, सेलेक्टेड लाइंस के बेसिस पे ही आता है। सेलेक्टेड लाइंस यहाँ पे क्या करती हैं, बेसिकली बस हमारी जो डेटा इनपुट है उसे सेलेक्ट करती हैं based on the given input. अगर मैंने यहाँ पर, मैं इसका बैक एंड कॉन्सेप्ट भी बताती जा रही हूँ साथ के साथ। अगर मैंने तीनों को ज़ीरो लिया है, एस टू, एस वन और एस ज़ीरो, तीनों को ज़ीरो लिया है, तो यहाँ पर ये सेलेक्टेड लाइंस क्या करेंगी, डी ज़ीरो को सेलेक्ट कर लेंगी। सेलेक्टेड लाइंस का काम है इनपुट को सेलेक्ट करना, इसलिए तो उनका नाम रखा गया है सेलेक्टेड लाइंस। तो यहाँ पे वो क्या करेंगी कि डी ज़ीरो को सेलेक्ट कर लेंगी और आउटपुट में प्रेजेंट कर देगी। तो अगर मेरा तीनों चीज़ें ज़ीरो हैं तो मेरा आउटपुट में क्या आएगा, डेटा इनपुट ज़ीरो, यानी कि जो डेटा ज़ीरो है वो। और अगर मैं एस ज़ीरो को वन लेती हूँ तो आएगा डी वन। इसी तरह यहाँ से अगले के लिए आएगा D two, D three, D four और D five, D six, D seven. इसी तरह से यहाँ पर मेरे आउटपुट्स जो हैं वो ऐसे आएंगे, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे एस ज़ीरो को वन लेती हूँ तो डी वन आएगा, अगर मैंने एस वन को वन लिया, एस ज़ीरो को ज़ीरो रखा तो डी टू आएगा। इसी तरह से यहाँ पर ये सेलेक्ट सेलेक्टेड लाइंस क्या करेंगी, सेलेक्ट करेंगी इनपुट को आउटपुट में शो करने के लिए। अभी मेरे यहाँ पर Truth Table बन के रेडी है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है मेरा कि मुझे इसकी एक बुलियन इक्वेशन लिखनी है। तो, तो जो हमारी बुलियन इक्वेशन होगी वो हमारा आउटपुट के ऊपर जाएगी, यानी कि y is equals to जो भी आउटपुट आएगा हमारा वो यहाँ पर y के कॉरेस्पॉन्डिंग आएगा, ठीक है। अभी यहाँ पे मुझे क्या करना है, सिंपल सी चीज़ हम लेके चलते हैं कि मुझे ये, क्योंकि मुझे ये आउटपुट निकालना है तो मैं इसमें एक दो तीन चार, मतलब S two, S one, S zero और डी नॉट, मैं चारों टर्म्स को रखूँगी। बस मुझे सिंपल सी चीज़ करनी है, अगर मेरा ज़ीरो है किसी भी वेरिएबल को लेके तो मैं उसको बार के साथ रिप्रेजेंट करूँगी, और अगर मेरा वन है तो मैं उसे नॉर्मल ही रिप्रेजेंट कर दूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे पहली वाली के लिए देख लेते हैं। अगर मैं पहली लाइन के लिए, मैं इस लाइन के लिए अपने यहाँ पर इक्वेशन लिख रही हूँ तो वो कैसी बनेगी, तो मैं इसके लिए लिखूँगी S two bar S one bar S zero bar D naught. मैंने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि मैंने अभी बताया कि जहाँ भी ज़ीरो होगा उसे मैं बार से रिप्रेजेंट करूँगी, और यहाँ डी ज़ीरो जो है वो बिल्कुल ही ना उसमें, वो तो सिंपल डी ज़ीरो लिखा हुआ ही है तो इसलिए उसे डी ज़ीरो लिखेंगे। अगले के लिए लिख लेते हैं जो कि ये है, तो मैं सबके लिए फटाफट फटाफट लिख देती हूँ। S two bar S one bar और इसके लिए हो जाएगा S naught again D one plus third one के लिए S two bar S one और ये है एस ज़ीरो बार और लास्ट है D two plus next S two bar S one S zero D three plus D three हो गया, डी फोर के लिए S two S one bar S zero bar D four plus next है S two S one bar S zero and last D five plus अगला है S two S one S zero bar D six last है S two S one S zero D seven. तो ये रही हमारी बुलियन इक्वेशन eight is to one multiplexer के लिए। अभी इसी इक्वेशन के अकॉर्डिंग हमें एक multiplexer eight is to one design करना है, तो बिना देर के डिज़ाइन कर लेते हैं।
तो क्योंकि ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो इसलिए मैंने यहाँ पर भी इक्वेशन को लिख दिया है। अभी हम इसे डिज़ाइन करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं कि कितने वेरिएबल्स यूज़ हुए हैं। तो यहाँ पर मैं अगर देखूँ तो एक, दो, तीन, चार वेरिएबल यूज़ हो रहे हैं, S two, S one, S naught और डी, मतलब डी वाले। तो मैं इन डेटा लाइंस को साइड इस तरफ से लूँगी। सबसे पहले मैं ये तीन ड्रॉ कर लेती हूँ, S two, S one, S naught. तो तीन लाइन अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँगी तो कुछ ऐसे मैंने ड्रॉ किया, एक, दो और तीन। यहाँ मैं लिख देती हूँ, ये है मेरी एस टू, ये है एस वन और ये है एस नॉट. ठीक है, मैंने यहाँ पे तीन लाइंस ड्रॉ कर ली हैं। अभी क्योंकि मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि ये एस टू के साथ मेरा एस बार भी यूज़ हुआ है, तो अगर मुझे, और एस वन के साथ भी एस बार यूज़ हुआ है, एस नॉट के साथ भी एस बार यूज़ हुआ है, तो अगर मुझे किसी भी वेरिएबल का कॉम्प्लीमेंट चाहिए तो मुझे क्या करना होता है, उसके लिए मुझे यहाँ पे अपना एक NOT Gate भी लगाना होगा। तो क्या करते हैं, यहाँ से इसी में से यानी कि एस टू में से ही एक इनपुट अगली लेके और यहाँ से एक उसका कॉम्प्लीमेंट करके इसे मैं एस टू का बार बना सकती हूँ, यानी एस टू बार हो गया ये। इसी तरह से मुझे एस वन के लिए भी चाहिए, तो अगर मैं यहाँ पर भी एक NOT Gate लगा दूँ तो क्या ये मुझे एस वन बार मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। एस नॉट पे भी लगा देते हैं एक, तो यहाँ पे मुझे मिलेगा एस नॉट बार। ठीक है, लिख लेती हूँ मैं यहाँ पे, ये इसका आउटपुट होगा S two bar, S one bar और एस ज़ीरो बार। ठीक है, अभी क्या है, डेटा सेलेक्टेड लाइंस है, ये डेटा लाइंस है, सॉरी सेलेक्टेड लाइंस नहीं, डेटा लाइंस। तो यहाँ पर ये डेटा इनपुट लाइंस है जो कि one two three four five six seven eight है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एट सेलेक्टेड लाइंस ड्रॉ कर देती हूँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो ये आठ लाइन ड्रॉ कर ली है मैंने, इनको नेमिंग कर देते हैं। ये है मेरा D naught, D one, D two, D three, D four, D five, D six, D seven. अब आप ये बताइए मुझे कि अगर मुझे इसमें S two, S one, S naught और डी नॉट को एक साथ किसी एक गेट के थ्रू रिप्रेजेंट करना है तो मैं किस गेट का यूज़ करूँगी? यस, मैं AND Gate का यूज़ करूँगी क्योंकि यहाँ पे ये सारे एंड ऑपरेशन हो रहा है इन सब में, यहाँ पे सब मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो मैं यहाँ पर अगर इस डी नॉट पे AND Gate लगाऊँ, मैं यहाँ पर अगर एक AND Gate लगाती हूँ तो मेरे इस इनपुट में और क्या-क्या चाहिए मुझे? डी नॉट तो जा ही रहा है, डी नॉट के साथ क्या-क्या चाहिए? S naught bar which is this, मैंने यहाँ पे एस नॉट बार लगाया, और चाहिए इसे एस वन बार जो कि ये है एस वन बार, यहाँ पे इसे एस वन बार कनेक्ट किया, अगला है एस टू बार, जो कि ये है, इसे चाहिए एस टू बार, तो मैंने यहाँ पे एस टू बार करा दिया इनपुट। और ये है मेरा क्या निकला आउटपुट में मुझे, अभी हम देखते हैं बाद में। उसके बाद अगर मैं डी वन की बात करूँ तो यहाँ पे मैंने डी वन में एक गेट लगाया और मुझे क्या चाहिए, डी वन तो मिल गया, S naught, S one bar, S two bar, ठीक है। ये मैं एस टू बार वाली लाइन से ले रही हूँ, इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ पे। अगले गेट पे चलते हैं, ये इसका आउटपुट यहाँ कर दिया। अगला है डी टू, डी टू है यहाँ पे ऑलरेडी। अगला इसमें चाहिए हमें S naught bar, S one, S one bar नहीं एस वन, यानी कि मैं यहाँ से लूँगी एस वन, और चाहिए एस टू बार, तो एस टू बार ये रहा, ठीक है। आगे चलते हैं, एक और AND Gate लगा देते हैं। तो डी थ्री ऑलरेडी यहाँ पे फीड है, एस नॉट, एस नॉट ये है, ठीक है, यहाँ पे एस नॉट बार नहीं एस नॉट बोला है, एस वन, एस वन ये है, और S two bar, S two bar ये है, ये हो गया। अगला D four, S naught bar, S one bar, S two, S one, S naught bar, S one bar और एस टू, ठीक है, ये हो गया। अगला है डी फाइव, जिसमें S naught, S one bar, S two, S naught, S one bar और एस टू, ठीक है। और बनाया D six, S naught bar, S one, S two, S naught bar, S one और एस टू। एक और गेट लगाया, यहाँ पर है S S naught, S one, S two, ठीक है। तो सिंपल ले लेते हैं एस नॉट, एस वन और एस टू, ठीक है। तो ये रहे, ये दिखने में बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा है बट ये उतना कॉम्प्लिकेटेड है नहीं। अभी आपने देखा कि मैंने इसे कैसे डिज़ाइन कर लिया बहुत ही ईजिली। अभी यहाँ पर अगर मैं इक्वेशन में देखूँ तो ये सब क्या हो रहे हैं, ऐड हो रहे हैं, ठीक है। तो इन सबको ऐड करने के लिए हमें कौन सा गेट यूज़ करना है, OR Gate. तो फटाफट से इन सबको OR Gate में इनपुट फीड करा देते हैं, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे इसको OR Gate का इनपुट में दे दिया ये, और यहाँ पर आउटपुट में मुझे क्या मिल जाएगा, वाई। तो ये बन के रेडी है eight is to one multiplexer. क्या आपको सब कुछ दिखा नीचे से मैंने कैसे ड्रॉ किया? I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। अभी के लिए यही था, बाय बाय।